नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टूडेंट की हेल्प यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं pronoun का टॉपिक। Pronoun क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं और कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं, ये सारा हम करेंगे। Pronoun की डेफिनेशन क्या है, pronoun in place of noun, जो शब्द नाउन के स्थान पर यूज़ किए जाएँ उन्हें क्या कहते हैं, pronoun कहते हैं। अब pronoun का यूज़ क्यों करते हैं, ताकि रिपीट ना हो, ठीक है। अगर बार बार नाउन को रिपीट करेंगे जो सेंटेंस है उसकी जो ब्यूटी है वो ख़त्म हो जाएगी। तो रिपीटेशन को अवॉइड करने के लिए और सेंटेंस को ब्यूटीफुल बनाने के लिए हम क्या करते हैं, pronoun का यूज़ करते हैं। जैसे I know Mohan, ठीक है, ये जो आई यूज़ किया गया है ये क्या है, एक pronoun है। He is a nice boy, इसके अंदर ही क्या है, एक pronoun है। ये थे pronoun के एग्जाम्पल। अब टाइप की बात करते हैं। Pronoun वैसे काफ़ी टाइप के होते हैं और इनके नाम से भी थोड़ा आइडिया मिल जाएगा। पर्सनल जो पर्सन के स्थान पर यूज़ किए जाएँ, रिफ्लेक्सिव जो रिफ्लेक्शन को बताएं, ठीक है, जैसे सेल्फ वाले, ठीक है, रिलेटिव जो रिलेशन को दिखाएं, इंटरोगेटिव जो पूछताछ के लिए जो यूज़ किए जाते हैं वो, डेमोन्स्ट्रेटिव जो इंगित करें या सांकेतिक, इनडिफाइनाइट अनिश्चित pronoun, डिस्ट्रीब्यूशन जो डिस्ट्रीब्यूट की बात करें, ठीक है, जैसे वन अनदर, रेसिप्रोकल जो उल्टे की बात करें, रेसिप्रोकल pronoun, और इम्फेथेटिक यानी जो कि जो जोर, इम्फेसिस जोर देने वाले pronoun. इस प्रकार से काफ़ी सारे pronoun हैं। तो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे personal pronoun. काफ़ी लंबा है ये थोड़ा सा। तो अब तक हमने देख लिया कि pronoun क्या होता है और कितने टाइप होते हैं उसके। तो अभी करेंगे personal pronoun. Personal pronoun क्या होता है, जो पर्सन के यूज़ पे स्थान किए जाए, ठीक है, पर्सन के स्थान पर यूज़ किए जाएँ, in the name of person. जैसे I live here, जो ये आई है वो किसी पर्सन के स्थान पर यूज़ किया गया है। ऑल नो मी, ठीक है, मी भी किसी पर्सन के स्थान पर किया गया है। This box is his, जो उसी प्रकार से हिज भी एक personal pronoun है। अब बात करते हैं पर्सन की। Pronoun के अंदर थ्री पर्सन होते हैं, first person, second person, third person. अगर personal pronoun की बात कराऊं तो first person, second person, third person, ये हर जगह आते हैं, पता होना चाहिए। फर्स्ट पर्सन क्या होता है, जो बोलने वाला होता है, जैसे मैं हूँ, मेरी बात कर रहा हूँ मैं, तो मैं क्या हूँ, फर्स्ट पर्सन हूँ, जो बोल रहा है वो, जैसे आई, मी। तो मैं कौन कौन से शब्द यूज़ करूँगा मेरे लिए, आई, मी। अगर मैं अकेला ना होकर मेरे साथ कोई और होता तो हम क्या हो जाते, वी। और ऑब्जेक्टिव उसके अस, माइन है, आवर्स, ये सब क्या है, फर्स्ट पर्सन है, यानी मैं। सेकंड पर्सन की बात करूँ तो जो सुन रहा है वो, ठीक है, या जिसके लिए बोला गया है वो, जैसे आप हो, आप क्या हो, सेकंड पर्सन हो, तो आपके लिए यू और यूअर्स हम यूज करेंगे।
मतलब बोलने वाला तो फर्स्ट हो गया, सुनने वाला या जिसको बोला जा रहा है वो सेकंड। अब बात करते हैं third person pronoun. Third person pronoun क्या होते हैं? जो कि अदर पर्सन और थिंग्स के लिए यूज किए जाते हैं, जो कि न तो जिनको, न तो जो बोल रहे हैं और न ही जिनको डायरेक्टली एड्रेस किया जा रहा है। मतलब थर्ड पर्सन, ना तो मैं ना आप, बाकी सभी की बात करें तो वो क्या है, थर्ड पर्सन है। थर्ड पर्सन में जैसे जिनके बारे में बोला गया है लेकिन डायरेक्टली उनको नहीं बोला गया, थर्ड पर्सन कहलाते हैं। जैसे he, she, it, they, him, her, them etcetera, ये सब क्या है, थर्ड पर्सन है। एक टेबल बनाई है मैंने आप सभी के लिए। देखो personal pronoun जो होते हैं सिंगुलर भी होते हैं और प्लूरल भी होते हैं। सिंगुलर की अलग बनाई है, प्लूरल की अलग बनाई है। और पर्सन की बात करें तो first second third, first second third होते हैं सिंगुलर और प्लूरल में। अब इनका फंक्शन क्या क्या है वो देखेंगे। अगर मैं सिंगुलर्स की बात करूं तो फर्स्ट पर्सन में क्या होता है, आई। सिंगुलर क्या होता है, आई, और उसका ऑब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, मी। अगर मैं सब्जेक्टिव केस में बात करूंगा तो आई करूंगा, ऑब्जेक्टिव में मी। अगर मैं पॉजेसिव की बात करूं, पॉजेसिव का मतलब अधिकार दिखाने की बात करूं तो कौन से शब्द यूज करूंगा, माई और माइन। ठीक है, माई यानी मेरा है, माइन माने भी मेरा है। ठीक है, उसी प्रकार से अगर प्लूरल की बात करूं फर्स्ट पर्सन में तो वी हो जाएगा। अगर मैं एक से ज़्यादा हूं या हम एक से ज़्यादा हैं तो क्या करेंगे, वी यूज़ करेंगे, और उसका ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा, अस। अगर उसको ऑब्जेक्टिव केस में यूज़ करेंगे तो अस यूज़ करेंगे, और पोजेशन दिखाने की बात करेंगे तो आवर और आवर्स। सेकंड पर्सन में क्या होता है, सिंगुलर और प्लूरल में दोनों में यू का यू ही रहता है। अगर एक है तो भी यू का यूज़ करेंगे, एक से ज़्यादा है तो भी यू का, और ऑब्जेक्टिव केस भी इसका यू ही रहेगा। ठीक है, और पॉजेसिव केस यूअर या यूअर्स। ठीक है, अधिकार दिखाने के लिए कि ये कॉपी आपकी है तो यूअर या यूअर्स हम यूज करेंगे। थर्ड पर्सन की बात करें तो सिंगुलर में ही सी इट होता है, यानी तीसरा जिसके बारे में बात की जा रही है, लेकिन इसको डायरेक्टली एड्रेस नहीं किया जा रहा है, तो ही सी इट यूज़ करेंगे। इट चीज़ों के लिए यूज़ करेंगे, ही सी पर्सन के लिए। इसका ऑब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, ही का हिम हो जाएगा, सी का हर हो जाएगा और इट का इट ही रहेगा। और पोजेशन की बात करूँ तो मैं ही का ऑब्जेक्ट ही हिम था और पोजेशन हिज, जैसे दिस बुक इज हिज, ये किताब उसकी है तो हिज यूज़ करेंगे। और हर का हर या हर्स यूज़ करेंगे और इट का इट्स यूज़ करेंगे। ठीक है, पोजेशन के लिए। अगर मैं प्लूरल की बात करूं थर्ड पर्सन की तो ही सी इट का प्लूरल क्या होता है, दे, अगर एक साथ वो हों तो। ठीक है, उनका ऑब्जेक्टिव क्या हो जाएगा, देम। अगर उनके ऑब्जेक्ट की बात करूं, ऑब्जेक्ट में अगर उनको यूज़ किया जाए तो देम यूज़ करेंगे, और उनके पोजेशन यानी उनके अधिकार की बात करूं तो देयर या देयर्स हम यूज़ करेंगे।
अगर आपको पीडीएफ चाहिए है तो जो हमारा चैनल है टेलीग्राम का, वो ज्वाइन कीजिए, लिंक है जो डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। अब personal pronoun के यूज़ कहाँ कहाँ और किस टाइप से होते हैं, क्या रूल है उसके हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। टेबल को अच्छे से समझ लिया होगा। फर्स्ट जैसे है यू सिंगुलर और प्लूरल दोनों में यूज़ किया जाता है, ऊपर भी डिस्कस किया था, चाहे सिंगुलर pronoun हो चाहे प्लूरल pronoun हो, यू जो है यू ही रहेगा। दूसरा क्या है, जब कलेक्टिव नाउन यूज़ किया जाता है, देखो जैसा नाउन यूज़ किया जाता है सेंटेंस में वैसा ही pronoun यूज़ किया जाता है। अगर सिंगुलर नाउन किया गया है, जैसे राम इज़ ए बॉय, तो ही इज़ ए नाइस, ठीक है, he is a nice boy, तो राम के स्थान पर ही का यूज़ किया। अगर बात करें कलेक्टिव नाउन की, तो कलेक्टिव नाउन एंड से जुड़े होते हैं ना, लगभग एंड से जुड़े होते हैं, या फिर एक से ज़्यादा की बात करें, कलेक्टिव नाउन में क्या होता है, एक जैसे, एक जैसे यूनिटी को दिखाए, जो ग्रुप दिखाए, उसको बोलते हैं कलेक्टिव नाउन। पीछे किया था ना, अगर collective noun as a singular use कर रहे हैं तो उसका सिंगुलर ही क्या करेंगे हम, pronoun यूज करेंगे। जैसे the jury has given its decision, देखो जो डिसीजन दिया है वो जूरी ने दिया है, इसका मतलब वो सभी क्या हैं, डिसीजन में एक मत हैं। अगर एक मत हैं तो जूरी को किस तरह काउंट किया जाएगा, सिंगुलर को। जूरी क्या होता है, ग्रुप ऑफ जज, बेंच ऑफ जज, तो इसका मतलब जूरी सिंगुलर है तो इसका pronoun भी सिंगुलर आएगा, ठीक है। The committee will hold its meeting on thirteenth, जो कमेटी है वो अपनी मीटिंग कब रखेगी, थर्टीन को। तो ये कमेटी का मिलजुल के फैसला है, तो इसकी जगह पे जो pronoun करेंगे वो सिंगुलर pronoun ही हम यूज करेंगे, ठीक है। अगर वो अलग अलग चीज़ों को डेमोन्स्ट्रेट करें या ग्रुप ऑफ मेंबर्स को, अगर उसके मेंबर को करें, ग्रुप की बजाय उसके मेंबर को डिनोट करें, जब कलेक्टिव नाउन उसके मेंबर को यूज कर, दिखाए ग्रुप की बजाय, तो प्लूरल pronoun यूज करेंगे, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के टॉपिक में और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे ये। जैसे the class were divided in their choice of monitor, class को मॉनिटर चुनना था लेकिन सबकी अलग अलग चॉइस थी, तो क्लास में सबकी अलग अलग चॉइस थी, मतलब मेंबर्स की बात की जा रही है, इसका मतलब क्लास क्या होगी, प्लूरल होगी। अगर वो एक मत होते तो वो सिंगुलर हो जाती है, प्लूरल है तो प्लूरल ही pronoun हम यूज करेंगे। तो यहाँ पर plural pronoun their. The jury differed in their opinions. अब देखो जूरी का जो मत था वो अलग था ना भाई, हो सकता है कोई किसी एंगल से सोच रहा हो, कोई किसी एंगल से, तो इसका मतलब जो जज थे वो अपने अपने ओपिनियन अलग थे, अलग थे, तो इसका मतलब जजेस की बात करी जा रही है, न कि जूरी ग्रुप की बात की जा रही है। जजेस की बात करी जा रही है, इसका मतलब वो एक से ज़्यादा है, यानी प्लूरल pronoun ही यूज करेंगे। इसके बाद है जब दो सिंगुलर नाउन एंड से कनेक्ट हों, ठीक है, यानी जुड़े हों और एक ही पर्सन को रिप्रेजेंट कर रहे हों, तो सिंगुलर pronoun हम यूज करेंगे।
अगर एंड से जुड़े हैं तो प्लूरल हो गए, लेकिन एक ही पर्सन को अगर रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो इसका मतलब सिंगुलर है वो, और सिंगुलर नाउन है तो सिंगुलर ही pronoun, जैसा नाउन होगा वैसा ही pronoun उसके अंदर आएगा। जैसे देखते हैं, the manager and secretary has done his duty well. अब देखो द मैनेजर एंड सेक्रेटरी, वैसे तो एंड से जुड़े हैं, प्लूरल होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो दा है, आर्टिकल दा है, वो सिर्फ एक के सामने लगे है। इसका मतलब जो ये मैनेजर और सेक्रेटरी हैं वो एक ही हैं। अगर ये अलग अलग होते तो यहाँ भी एक दा था, the manager and the secretary. अगर ये एक हैं तो इसका मतलब ये क्या है, एक ही पर्सन की बात की जा रही है, यानी सिंगुलर है, तो सिंगुलर ही इसके स्थान पर pronoun यूज करेंगे। The manager and secretary has done his duty well. ठीक है, अगर इसी केस में मैं देखूं, अगर ये एंड से जुड़े हों और अलग अलग लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हों तो वो प्लूरल हो जाएंगे। जैसे Mohan and Sohan play regularly. अब ये दोनों अलग अलग है ना, मोहन भी अलग है, सोहन भी अलग है, तो इसके स्थान पर क्या आएगा, जो pronoun आएगा वो क्या आएगा, प्लूरल आएगा। They are good players. Number छः रूल है हमारा, when two singular noun are connected by and, अगर उसी प्रकार से एंड से जुड़े हों, ईच और एवरी दोनों से पहले आ जाए। ठीक है, अगर सेंटेंस में ईच या एवरी आ जाए तो नाउन किस प्रकार का हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा, और नाउन सिंगुलर हो जाएगा तो pronoun भी क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा। याद रखना है, ईच एंड ईच जहाँ भी आ जाए इसका मतलब सिंगुलर की बात हो रही है। ई एवरी बॉय, इसका मतलब नाउन क्या है, सिंगुलर। नाउन सिंगुलर है तो pronoun भी हम सिंगुलर ही यूज करेंगे। Every boy has received his result card, सही है। अब आइदर और नाइदर नोर का केस करेंगे। अगर दो सिंगुलर नाउन आइदर और, नीदर नोर या फिर और या नोर से जुड़े हों, ठीक है, बात किसकी हो रही है मेन, और या नोर की। अगर इस प्रकार से जुड़े हैं तो जो और या नोर के बाद जो आता है नाउन, उसके अनुसार हम pronoun को यूज करेंगे और उसी अनुसार वर्ब को भी यूज करेंगे। ठीक है, pronoun की बात हो रही तो जैसे नाइदर सीता नोर रानी, ये हमारा क्या है, सब्जेक्ट है। अब इसके अंदर नाइदर और नोर आ गए ना, इसका मतलब जो नोर के साथ वाला pronoun है यानी रानी, ये हमारा ट्रू सब्जेक्ट हो जाएगा। सब्जेक्ट क्या है हमारा यहाँ पर, रानी, तो रानी के अनुसार ही क्या आएगा, इसका pronoun आएगा। Neither Sita nor Rani got her sari. ठीक है, अब बात करते हैं बट की। अगर बट सेंटेंस में यूज किया जा रहा है एक प्रीपोजिशन की तरह है, तो उसके बाद जो भी pronoun आएगा वो किस केस में आएगा, ऑब्जेक्टिव केस में आएगा। ऑब्जेक्टिव केस किए थे ना हमने, सब्जेक्टिव अलग और ऑब्जेक्टिव अलग। सेंटेंस में बट आएगा तो उसके बाद क्या आएगा, क्या आएगा, ऑब्जेक्टिव केस।
None could do this question but him, कोई नहीं कर सकता उसके अलावा, ठीक है। तो बट के बाद ही नहीं आएगा, अगर ही होता तो वो गलत हो जाता, हिम सही है क्योंकि बट के बाद क्या आता है? ऑब्जेक्टिव केस। अब बात करते हैं एक से ज़्यादा पर्सन की। अगर एक से ज़्यादा पर्सन आ जाएं pronoun के केस में एक सेंटेंस में तो किस प्रकार से आएंगे? अगर वो सिंगुलर हों तो 231 यानी 231, यानी पहले सेकंड पर्सन फिर थर्ड पर्सन फिर फर्स्ट पर्सन करेंगे। सिंगुलर के केस में जैसे ये है, you he and I did this work, तुमने, उसने और मैंने मिलकर ये काम किया, यानी ये सिंगुलर की बात हो रही है। तो सिंगुलर में कैसे आएगा? पहले सेकंड पर्सन यानी यू, फिर थर्ड पर्सन यानी ही, फिर फर्स्ट पर्सन आएगा। अगर प्लूरल प्रोनाउंस आ रहे हों तो 1 2 3 की सीरीज में आएंगे। प्लूरल जैसे I, you and they did this work, तो इसके अंदर फर्स्ट पर्सन पहले आया ना, फिर सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन, ये सही सीरीज है। कहने का मतलब ये है कि एक से ज़्यादा pronoun अगर किसी सेंटेंस में आ रहे हैं तो आपको ये सीरीज याद रखनी है। सिंग-, सिंगुलर में 231, प्लूरल में 123, और एक से ज़्यादा pronoun दिखाई दे जाए इसका मतलब वहीं सेंटेंस में एरर है। अब बात करते हैं लास्ट रूल की, इट कहाँ पर यूज़ किया जाता है? लाइफलेस ऑब्जेक्ट में, एनिमल के केस में और बर्ड के केस में और चिल्ड्रन के केस में इट का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो जैसे example, here is your jacket, take it away. Jacket के लिए क्या यूज़ किया गया है? इट यूज़ किया गया है, क्योंकि जैकेट क्या है? एक लाइफलेस ऑब्जेक्ट है। The horse was lazy, it could not move fast. Horse क्या है? एक एनिमल, तो एनिमल के लिए क्या करेंगे? इट का यूज़ करेंगे। When I saw the baby it was sleeping, तो बच्चों के लिए या चिल्ड्रन के लिए क्या करेंगे? इट का यूज़ करेंगे। It will be cold tomorrow, it was raining. Weather के लिए भी हम इट का यूज़ करते हैं, टाइम के लिए भी इट का यूज़ करते हैं। It is ten o'clock. तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।